हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का अपने channel study HRM by Disha Chaturvedi पर। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम सर हेनरी fayol के द्वारा दिए हुए 14 प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट को समझेंगे। हेनरी fayol एक French mining engineer and director of mines थे, जिन्होंने 1916 में अपनी book administration industrial et general में administrative theory के अंतर्गत 14 principles of management को डिस्कस किया। उन्होंने जो थ्योरी दी है उसमें गुड मैनेजमेंट करने के लिए technical skills की बजाय एडमिनिस्ट्रेटिव स्किल्स पर उन्होंने ज़्यादा फोकस किया है और उसको ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी है। That's why उनके द्वारा दी हुई थ्योरी administrative theory कहलाती है। उनके द्वारा दिए हुए 14 प्रिंसिपल में सबसे पहले है division of work, then authority and responsibility, discipline, initiative, unity of command, centralisation, remuneration, order, subordination of individual interest to general interest,
Scalar chain.
equity, stability of tenure of personnels, esprit de corps and unity of direction. इन सभी को मैं बहुत अच्छे से आपको समझाऊंगी और इस वीडियो लेक्चर के फिनिश होते होते आपको बहुत अच्छे से ये याद भी हो जाएगा। इसको याद कैसे रखना है इसकी ट्रिक भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। हेनरी fayol का योगदान बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। अपनी सालों के experience, keen observation and research के बाद उन्होंने कुछ जनरल प्रिंसिपल यानी कि सिद्धांत, नियम मैनेजमेंट की दुनिया को प्रोवाइड किए, जो मैनेजमेंट की प्रैक्टिस करने वालों के लिए एक बेसिक जनरल गाइडलाइन का काम करते हैं, जिनको यूज़ करके, जिनकी हेल्प लेकर, जिनकी सहायता से आप मैनेजीरियल एक्शंस को more effective, more efficient and more productive बना सकते हैं।
तो सबसे पहले हम बात करेंगे अपने फर्स्ट प्रिंसिपल की, that is division of work.
Division of work से हमारा मतलब है किसी कार्य को डिफरेंट टास्क में डिवाइड करना और उन डिफरेंट टास्क को अलग-अलग वर्कर्स में डिस्ट्रीब्यूट कर देना जो कि उन पर्टिकुलर टास्क में एफिशिएंट हों, स्पेशलिस्ट हों। ऐसा करने से उस कार्य की एफिशिएंसी बढ़ जाएगी। हम एक एग्जाम्पल के द्वारा इसे आसानी से समझ सकते हैं। जब हम किसी रेस्टोरेंट में जाते हैं तो वहाँ पर हमारे द्वारा किए हुए ऑर्डर को कंप्लीट होने में स्टार्टिंग से लेकर फिनिश होने तक कई सारे वर्कर्स इन्वॉल्व होते हैं जो अपने अपने टास्क को एफिशिएंटली कर रहे होते हैं। यदि सिर्फ एक या दो लोग इस कार्य को करेंगे तो आप समझ सकते हैं कि कार्य को होने में, उसको फिनिश होने में कितना अधिक समय लगेगा कि उसका महत्व ही ख़त्म हो जाएगा। सो डिवीज़न ऑफ वर्क का सिद्धांत हमें समझाता है कि कार्य को डिवाइड करके अलग-अलग पर्सनल को असाइन करके कार्य की गति, उसकी उत्पादकता एंड उसकी एफिशिएंसी को लगातार बढ़ाया जा सकता है। अब हम बात करते हैं फेयोल के द्वारा दिए हुए दूसरे प्रिंसिपल की, जो है अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी। अथॉरिटी का मतलब होता है पावर टू टेक डिसीजंस, यानी किसी पोजीशन पर आपको जो जो पावर्स मिलती हैं, जो जो अधिकार दिए जाते हैं, दैट इज़ अथॉरिटी। और रिस्पॉन्सिबिलिटी का मतलब है obligation to complete the assigned job on time, यानी असाइन की हुई जॉब को पूरा करने की जिम्मेदारी, जो उत्तरदायित्व तो आपको मिला है उसे रिस्पॉन्सिबिलिटी कहते हैं। सो फेयोल का ये प्रिंसिपल हमें बताता है कि किसी भी जॉब पर पर्सन को दी हुई अथॉरिटी और उसको मिली हुई रिस्पॉन्सिबिलिटी में बैलेंस बनाकर रखना चाहिए। ऐसा ना होने की स्थिति में कार्य बाधित होगा और कार्य पूरा नहीं हो पाएगा। यदि पर्सन को पावर ज़्यादा दे दी जाएगी जबकि उसकी जिम्मेदारियां यानी कि रिस्पॉन्सिबिलिटी उस मुकाबले उसको कम दी जाएंगी, ऐसी स्थिति में वो अपनी पावर का मिसयूज़ करेगा एंड सबॉर्डिनेट्स पर अननेसेसरी प्रेशर क्रिएट करेगा। इसकी विपरीत स्थिति में यदि उस पर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अधिक हो जाएं और उसको पावर कम दी जाए यानी उसकी अथॉरिटी को कम कर दिया जाए, ऐसी स्थिति में वो अपने कार्य को पूरा करने में कठिनाई महसूस करेगा क्योंकि उसके लिए उसके पास पर्याप्त अथॉरिटी नहीं होगी कामों को पूरा करवाने के लिए। सो अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी का सिद्धांत हमें ये समझाता है कि किसी भी जॉब पर वर्कर को प्लेस करते वक्त उसको दी गई अथॉरिटी एंड उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी दोनों में प्रॉपर बैलेंस बनाकर रखना चाहिए। अब हम बात करते हैं थर्ड प्रिंसिपल की, दैट इज़ discipline यानी अनुशासन। फेयोल का कहना है कि किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की स्मूथ फंक्शनिंग के लिए वहाँ डिसिप्लिन का मेंटेन होना काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। जैसे ऑर्गेनाइजेशन का code of conduct, employee agreement आदि को फॉलो करना। सुपीरियर एंड सबॉर्डिनेट के बीच क्लियर एंड फेयर एग्रीमेंट होने चाहिए।
जो प्रोविजंस होते हैं जुडिशियस पेनाल्टीज़ के, वो भी वहाँ पर प्रॉपरली मेंटेन होने चाहिए किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में, जिससे ऑर्गेनाइजेशन में सिस्टमेटिक वर्किंग हो पाए एंड उसकी एफिशिएंसी बढ़े। जबकि डिसिप्लिन फॉलो ना होने की स्थिति में ऑर्गेनाइजेशन में डिसऑर्डर क्रिएट होगा, कंफ्यूजन एंड क्योस बढ़ेगा, रिसोर्सेज की वेस्टेज होगी एंड जो रूल्स रेगुलेशन फॉलो ना होने की स्थिति में वहाँ पर जो वर्क है वो डिले होगा। सो फेयोल का डिसिप्लिन का सिद्धांत बताता है कि किसी भी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन की स्मूथ फंक्शनिंग के लिए वहाँ डिसिप्लिन का मेंटेन होना ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशन में बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। ये सुपीरियर एंड सबॉर्डिनेट दोनों ही लेवल पर मेंटेन होना चाहिए। फेयोल के जिस नेक्स्ट मैनेजमेंट प्रिंसिपल की हम बात करने वाले हैं वो है इनिशिएटिव, जिसका अर्थ है कुछ नया सोचना और उसको करना। फेयोल का इनिशिएटिव का सिद्धांत कहता है कि एम्प्लॉयज़ को इतनी फ्रीडम दी जानी चाहिए कि वो अपने कार्यों को अपनी तरीके से, अपनी सोच के अनुसार इनिशिएट कर सकें। इसके साथ ही जब मैनेजमेंट डिसीजंस लिए जाते हैं, रूल्स पॉलिसीज़ बनते हैं, ऐसे वक्त पर भी एम्प्लॉयज़ के ओपिनियन को इम्पोर्टेंस दी जानी चाहिए, उनको ओपिनियन रखने का मौका मिलना चाहिए एवं इनिशिएटिव लेने का अवसर उनको ज़रूर दिया जाना चाहिए। यदि उनके एफर्ट्स वाकई में ऑर्गेनाइजेशन के लिए फ्रूटफुल साबित होते हैं तो उनको सुटेबली रिवॉर्ड भी ज़रूर मिलना चाहिए। ऐसा करने से एम्प्लॉयज़ में satisfaction, self actualisation and belongingness की भावना बढ़ेगी and employees best of their ability, best of their capability work कर पाएंगे। जबकि इस प्रिंसिपल की अब्सेंस में एम्प्लॉयज़ डीमोटिवेटेड रहेंगे, सेल्फ मोटिवेशन की कमी होगी और काम करने में उनका मन नहीं लगेगा। सो, यहाँ तक हमने टोटल 14 प्रिंसिपल में से 4 प्रिंसिपल समझ लिए हैं। इनको याद कैसे रखना है, तो पहले 4 प्रिंसिपल का एक्रोनिम है दादी, D A D I. D for division of work, A for authority and responsibility, D for discipline and I for initiative. तो यहाँ तक हमने दादी को समझ लिया है। अब हम आगे के प्रिंसिपल की बात करते हैं। हमारा नेक्स्ट प्रिंसिपल है Unity of Command. फेयोल के द्वारा दिया हुआ ये मैनेजमेंट प्रिंसिपल कहता है कि कमांड सिर्फ एक ही सुपीरियर के द्वारा सबॉर्डिनेट्स को मिलनी चाहिए, क्योंकि यदि एक से अधिक सुपीरियर एक साथ कमांड देंगे तो कमांड में यूनिटी नहीं हो पाएगी और वे अलग-अलग तरीके से कार्य को करने को बोलेंगे। सो मैनेजमेंट को प्रॉपर चैनल के थ्रू कमांड पास करनी चाहिए, यानी सुपीरियर लेवल का मैनेजर डायरेक्टली वर्कर को ऑर्डर ना देकर अपने सबॉर्डिनेट मैनेजर को ऑर्डर दे। इसी तरीके से proper chain of command follow हो, जिससे क्लैरिटी बनी रहे और कन्फ्यूजन्स क्रिएट ना हो।
हमारा नेक्स्ट प्रिंसिपल है सेंट्रलाइजेशन। सेंट्रलाइजेशन का मतलब होता है कि डिसीजन मेकिंग पावर किसके पास है। यदि टॉप लेवल मैनेजमेंट के पास डिसीजन मेकिंग पावर है तो उसको सेंट्रलाइज सिस्टम कहते हैं, जबकि यदि लोअर लेवल मैनेजमेंट के पास में डिसीजन मेकिंग पावर दी गई है तो उसको डिसेंट्रलाइज्ड सिस्टम कहा जाता है। सो ये प्रिंसिपल हमको समझाता है कि मैनेजमेंट को डिग्री ऑफ सेंट्रलाइजेशन का विशेष ध्यान रखना चाहिए, यानी कि अपनी नीड एंड सिचुएशन के अकॉर्डिंग कितनी पावर टॉप लेवल को देनी है और कितनी लो लेवल को देनी है, ये डिग्री डिसाइड होना काफ़ी इंपॉर्टेंट है गुड मैनेजमेंट के लिए, जिससे अवेलेबल मैन पावर का इफेक्टिवली यूटिलाइजेशन हो पाए। नेक्स्ट प्रिंसिपल है Remuneration. इस प्रिंसिपल के अनुसार ऑर्गेनाइजेशन में प्रत्येक एम्प्लॉय को दिया जाने वाला वेतन यानी कि जो Remuneration है फेयर होना चाहिए, यानी कि कास्ट, रीजन, सेक्स, कलर के आधार पर वेतन में किसी भी तरीके का डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव नहीं होना चाहिए। एम्प्लॉय को दिया जाने वाला वेतन उसकी योग्यता, उसकी productivity and efficiency, cost of living and firm की पे करने की क्षमता के आधार पर ही तय होना चाहिए। सो Remuneration प्रिंसिपल बताता है कि यदि कंपनसेशन सफिशिएंट नहीं होगा तो ये एम्प्लॉयज़ में डिससेटिस्फैक्शन की भावनाओं को बढ़ाएगा और एम्प्लॉय टर्नओवर रेट बढ़ जाएगा, यानी अधिक एम्प्लॉयज़ ऑर्गेनाइजेशन को लीव करने लगेंगे। जिस नेक्स्ट प्रिंसिपल की हम बात करेंगे वो है ऑर्डर। ये प्रिंसिपल कहता है कि everything should be in order, यानी ऑर्गेनाइजेशन में हर चीज़ हर व्यक्ति के लिए एक राइट प्लेस होना चाहिए और अच्छे से कंटिन्यूअस ऑब्जर्वेशन होता रहना चाहिए कि एवरीथिंग अपने डेजिग्नेटेड प्लेस पर है या नहीं। That means order should be maintained. Next management principle है subordination of individual interest to general interest, यानी ये सिद्धांत कहता है कि किसी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में काम करने वाले इंडिविजुअल्स के लिए सबसे पहले ऑर्गेनाइजेशन का हित होना चाहिए, यानी जनरल इंटरेस्ट, जिसमें सबका भला हो। उनको इंडिविजुअल इंटरेस्ट को पीछे रखना होगा, उसके मुकाबले उनको जनरल इंटरेस्ट, ऑर्गेनाइजेशन के इंटरेस्ट को प्रायोरिटी दी जानी चाहिए। इंडिविजुअल्स के पर्टिकुलर इंटरेस्ट ऑर्गेनाइजेशनल इंटरेस्ट के सबॉर्डिनेशन में यानी कि बाद में आने चाहिए। इस प्रिंसिपल के फॉलो ना होने की स्थिति में ऑर्गेनाइजेशन कभी भी ग्रो नहीं कर पाएगा।
Fayol के द्वारा दिया हुआ नेक्स्ट मैनेजमेंट प्रिंसिपल है Scalar Chain, जिसका अर्थ है टॉप मैनेजमेंट से लेकर लोएस्ट रैंक वर्कर के जस्ट ऊपर तक वो सभी सुपीरियर की चेन जो टॉप लेवल से लेकर लोएस्ट रैंक वर्कर के जस्ट ऊपर तक आती है। यानी Scalar Chain से हमारा मतलब लाइन ऑफ अथॉरिटी से है। फेयोल का ये सिद्धांत ऑर्गेनाइजेशन में कम्युनिकेशन की इम्पोर्टेंस के महत्व को समझाता है। उनका कहना है कि किसी भी तरीके की information, order, communication proper chain of authority को फॉलो करते हुए ही पास होनी चाहिए। नेक्स्ट प्रिंसिपल है इक्विटी। इक्विटी का प्रिंसिपल कहता है कि ऑर्गेनाइजेशन के प्रत्येक व्यक्ति को इक्वली ट्रीट करना चाहिए, यानी किसी भी तरीके का डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव, चाहे वो Remuneration के स्तर पर हो, चाहे वो बिहेवियर में हो या एटीट्यूड में हो या फिर जस्टिस में हो, किसी भी तरीके की इनइक्वलिटी को, डिस्क्रिमिनेशन को इंटरटेन नहीं किया जा सकता। अदरवाइज ऑर्गेनाइजेशन की फंक्शनिंग बाधित होगी और ऑर्गेनाइजेशन कभी भी ग्रो नहीं हो पाएगा। अगले जिस प्रिंसिपल की हम बात करने वाले हैं वो है stability of tenure of personnels. Fayol के द्वारा दिया हुआ ये प्रिंसिपल कहता है कि एम्प्लॉयज़ को एक सफिशिएंट टाइम मिलना चाहिए जिससे वो खुद को प्रूव कर सकें। यदि उनको दिए जाने वाले रोल में फ्रिक्वेंटली चेंजेस होंगे या उन्हें इस बात का डर होगा कि उनकी जॉब सेफ नहीं है, ऐसे में उनकी रियल प्रोडक्टिविटी एंड उनकी जो एबिलिटी है वो प्रोड्यूस हो पाना इम्पॉसिबल है। सो फेयोल का ये सिद्धांत एम्प्लॉय के टेन्योर के स्टेबल होने को किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की good productivity and good management का एक इंपॉर्टेंट फैक्टर मानता है। सो, यहाँ तक हमने टोटल 12 प्रिंसिपल समझ लिए हैं। अब सिर्फ दो प्रिंसिपल बाकी हैं। शुरू के चार प्रिंसिपल के लिए मैंने आपको एक्रोनिम बताया था डी ए डी आई, यानी दादी। डी से डिवीज़न ऑफ वर्क, ए से authority and responsibility, second D से डिसिप्लिन, आई से इनिशिएटिव। आगे के जो आठ प्रिंसिपल्स हैं उनका एक्रोनिम है यू क्रॉसेस, यानी टोटल 12 का हुआ एक्रोनिम दादी यू क्रॉसेस। यू से यूनिटी ऑफ कमांड, सी से सेंट्रलाइजेशन, आर से Remuneration, ओ से ऑर्डर, एस से subordination of individual interest to general interest, next S से Scalar Chain, then ई से इक्विटी, नेक्स्ट एस से stability of tenure of personnel.
सो, यहाँ तक हमने जो एक्रोनिम तैयार किया है दैट इज़ दादी यू क्रॉसेस. ये शॉर्ट फॉर्म तैयार हुई है ट्वेल्व प्रिंसिपल्स की। आगे के दो प्रिंसिपल के लिए हम एक्रोनिम यूज़ करेंगे E U. E U short form होती है यूरोपियन यूनियन की, तो हम यहाँ सेंटेंस बनाने के लिए ई यू का यूज़ कर रहे हैं। ई से हो जाएगा esprit de corps and U से हो जाएगा यूनिटी ऑफ डायरेक्शन। सो पूरा हमारा सेंटेंस बनता है इन 14 प्रिंसिपल को याद करने के लिए दादी you crosses E U. So अपने 13 प्रिंसिपल को एक्सप्लेन करते हैं, that is esprit de corps. Team spirit को फ्रेंच में एस्प्रिट डी कॉर्प्स कहते हैं। फेयोल का मानना है कि जब ऑर्गेनाइजेशन में काम करने वाले सभी व्यक्ति एक टीम की तरह हार्मोनाइज्ड बिहेवियर के साथ तालमेल बिठाते हुए पूरी एकता के साथ ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव को पूरा करने का प्रयास करते हैं, तभी ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स पूरे हो पाते हैं। फेयोल ने दो पॉइंट्स पर फोकस किया कि मैनेजर्स के द्वारा एम्प्लॉयज़ में डिवाइड एंड रूल जैसी बातों को अवॉइड करना चाहिए और दूसरा कि यदि कोई मिसअंडरस्टैंडिंग है तो उसे वर्बल कम्युनिकेशन यानी ओरल या रिटन कम्युनिकेशन के माध्यम से दूर करने की कोशिश की जानी चाहिए। अब हम आते हैं अपने लास्ट प्रिंसिपल पर, that is unity of direction, जिसका अर्थ है किसी ऑर्गेनाइजेशन में एवरी इंडिविजुअल को, टीम को, ग्रुप, प्रत्येक डिपार्टमेंट को, प्रत्येक व्यक्ति को अल्टीमेटली ऑर्गेनाइजेशनल गोल को ध्यान में रखते हुए वर्क करना है, यानी सभी का डायरेक्शन एक होना चाहिए। वो है ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव को अचीव करना। सो यूनिटी ऑफ डायरेक्शन का प्रिंसिपल कहता है कि किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम करने वाले अलग-अलग व्यक्ति, अलग-अलग ग्रुप, अलग-अलग डिपार्टमेंट के इंडिविजुअल टारगेट्स, एम्बिशन, गोल्स अलग-अलग हो सकते हैं, बट इनसे में सभी को ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव को अचीव करने में एक दूसरे के साथ कंपेटेबल होना चाहिए, कोऑर्डिनेशन में होना चाहिए, जिससे एक दूसरे की ग्रोथ में सहायता कर सके, उनका इंडिविजुअल इंटरेस्ट अदर डिपार्टमेंट या ऑर्गेनाइजेशन के लिए बाधा ना बने। सो, इस तरीके से हमारे टोटल 14 प्रिंसिपल फिनिश होते हैं। इनको आई होप आपने बहुत अच्छे से समझा होगा। फटाफट से हम अपनी शॉर्ट ट्रिक को रिवाइज कर लेते हैं। दैट इज दादी you crosses E U, दादी you crosses E U, दादी you crosses E U.
Video अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल से जुड़े रहने के लिए उसे सब्सक्राइब करें और रिसेंट वीडियोस के टाइमली अपडेट के लिए बेल आइकन को क्लिक करें। Thanks for watching.